मैं ब्रिंदावन से जमना जी की रज लाई हूँ, क्या मंदर में रख सकती हूँ? आनन्द मंजरी जी है समस्ति पूर बिहार से बिलकुल आप जमना जी की रज को मंदर में रख सकते हैं, आप सुबह शाम परणाम करें, माथे पे धान करें, हृदय पे लगाएं। अगला परशन है, गुरु मंतर दिक्षा के बिन क्या दान तब तीर्थ का पूर्ण नहीं मिलता? मिलता तो है लेकिन बहुत कम, कहाना गुरु बिन माला फेरते, गुरु बिन देते, दान, गुरु बिन सब निस्फल भयो, भूजत वेद पूरा, सरोपरी महिमा गुरु से, सबजी और रोटी, हम ग्रहन करते हैं, खाते हैं, ना तो रोटी रोटी खा पाते हैं, ना सबजी सबजी खा पाते हैं, रोटी रोटी कुछ दिन खाएंगे, पेट में गरबडी हो जाएगी, और सबजी सबजी खाने से पेट भरेगा नहीं, इसने सबजी भी हो और रोटी भी हो तो गुरु ना बनाए खाली पुल्णया पुल्णया करें स्वरग तक जाएंगे भगवत प्राप्ति कोई भी पुल्णया हमको भगवान की तरफ नहीं ले जा पाएगा इसलिए गुरु बनाना बहुत अवश्यक है ऐसे हैं कि देखो बिना शादी कराए कोई करवा च वक्ति होई नहीं सकती हम दानपुन परुपकार सब कुछ करें लेकिन गुरु ना बनाए तो गुरु बिन भवन ने दितर ही ना कोई जो विरंच शंकर सम होई आपके पुल्णया आपको स्वरग ले जाएंगे ब्रह्म लोग तक ले जाएंगे आपके पुल्ण जन लोग करते वे दिक्षित पहले आप होएं नाम जाब करें दिक्षा मंत्र का जाब करें गुरु आज्या में रहकर आप जो भी पुल्ण करेंगे सब का अक्षय फल होता है और अपनी मर्जी से पुल्ण करेंगे सब का अक्षय फल होता है तो अक्षय फल प्राप्त नहीं होता ब काम करेंगे यदि आपके आपने गुरु बना रख़ा है तो उत्तम है गुरु बना के पुर्ण करने की अधिक महिम है अक्षा फल गुरु बनाने के बाद प्राप्त होता है उससे पहले आपके करमों का फल स्वरग ब्रम लोग जन लोग तपलोग महर लोग यहां तक बस वश्चक है